Hello friends, welcome to my channel Eduphile. आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक clamper circuit के बारे में डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ हम लोग यहाँ पे clampers के टाइप कितने होते हैं इसको भी डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो को आप लोग एंड तक देखिएगा, आपके डाउट्स जरूर क्लियर होंगे। इससे पहले हम लोगों ने क्लिपर सर्किट को समझा था, तो यहाँ पे मैं आपको क्लैंपर का कंस्ट्रक्शन बता दूँ। तो क्लैंपर एक डायोड और एक कैपेसिटर यहाँ पे देख सकते हैं और रेजिस्टर से मिलके बनता है इस तरीके से। अब ये करता क्या है, ये हमारे वेव फॉर्म को यहाँ पे देख सकते हैं आप, वेव फॉर्म जो कि हमारा इनपुट है, ये हमारे वेव फॉर्म को क्या कर देता है, to a different DC level पे शिफ्ट कर देता है। ये हमारे वेव फॉर्म को डिफरेंट डीसी लेवल पे शिफ्ट कर देता है without changing the appearance of the applied signal. Applied signal का जैसा अपीयरेंस है वैसे इसका भी रहे, इस तरीके से ये शिफ्ट कर देता है डिफरेंट डीसी लेवल पे। अब इसका मतलब क्या है, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे ये वेव है तो यहाँ पे देखिए ऊपर की तरफ भी है, नीचे की तरफ है, और यहाँ पे इसने इसके इस पे जो हमने अप्लाई किया इनपुट, तो हमें आउटपुट में ये नीचे की तरफ पूरा वेव फॉर्म मिल गया। यानी ये क्या करेगा, या तो वेव फॉर्म को नीचे की तरफ शिफ्ट कर देगा या तो ऊपर की तरफ शिफ्ट कर देगा। अगर ये नीचे की तरफ वेव फॉर्म को शिफ्ट कर रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं निगेटिव पे नीचे की तरफ वेव फॉर्म को हमारे शिफ्ट कर रहा है, तो हम उसको कहेंगे negative clamper. और ये अगर ऊपर की तरफ शिफ्ट कर रहा है तो हम उसको कहेंगे positive clamper. ये आपने यहाँ पे समझा। तो ये क्या करता है, वेव फॉर्म को डिफरेंट डीसी लेवल पे शिफ्ट कर देता है और वेव फॉर्म का जो अपीयरेंस हो वो सेम रहेगा। ये आपने यहाँ पे समझा। अब देखिए इसके वर्किंग को समझते हैं, जनरली समझते हैं, फिर उसके बाद यहाँ पे इसको थोड़ा मैथमेटिकल भी समझेंगे। तो यहाँ पे जनरल आप समझ लीजिए इसमें होता क्या है। यहाँ पे देखिए एसी सोर्स है और ये कैपेसिटर है और ये हमारा है पीएन जंक्शन डायोड, तो ये हमारा पी साइड हो गया और ये हमारा एन साइड हो गया। अब यहाँ पे देखिए कि during the positive half cycle, मतलब ये प्लस एंड माइनस, यानी कि इस वाले ये प्लस ये माइनस, तो क्या होगा, ये डायोड जो होगा फॉरवर्ड बायस में होगा, क्योंकि पी वाला प्लस से और एन वाला माइनस से कनेक्ट है, पी वाला प्लस से एन वाला माइनस, तो ये क्या करेगा, डायोड फॉरवर्ड बायस में तो इसे कंडक्ट करेगा, यानी डायोड ऑन स्टेट में रहेगा और ये कैपेसिटर भी चार्ज होने लगेगा इस करंट की वजह से। यहाँ पॉजिटिव चार्जेस डेवलप होने लगेंगे या नेगेटिव चार्जेस, इस तरह से कैपेसिटर भी चार्ज होगा। अब ये देखिए ये डायोड जो है हमारा ये फॉरवर्ड बायस में है, तो क्या होगा, जो हमारी करंट होगी, इंटायर करंट जो होगी इस तरफ ऐसे फ्लो होगी, क्योंकि यहाँ रेजिस्टेंस क्या है, कम है। भाई डायोड जब कंडक्टिंग मोड में है तो रेजिस्टेंस कम होगा, तो इसीलिए यहाँ पे फ्लो होगी, तो हमें आउटपुट पे कोई सिग्नल नहीं मिलेगा। तो इसका मतलब करंट हमारा ये पाथ चूज करेगी, ये पाथ नहीं चूज करेगी, that means हमें आउटपुट पे कुछ नहीं मिलेगा, कोई भी वोल्टेज नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं during the first half cycle output पे आपको कुछ नहीं मिला, यहाँ पे देख सकते हैं zero to T by two आपको कुछ नहीं मिला। फिर उसके बाद चलिए ब-, बढ़ते हैं नेगेटिव हाफ साइकिल की तरफ, यानी ये नेगेटिव होगा और ये पॉजिटिव होगा। इस टाइम पे क्या होता है, अब ये हमारा डायोड जो है, ये हमारा कैपेसिटर जो है वो चार्ज हो चुका है, इसका वोल्टेज अब वी है। कैसे चार्ज हुआ था आपको मैंने बताया, ये प्लस ये माइनस, फिर इसमें करंट फ्लो होती है जिसकी वजह से हमारा कैपेसिटर जो होता है वो चार्ज होता है।
अब देखिए यहाँ पे निगेटिव हाफ साइकिल पे क्या होगा, ये माइनस ये प्लस। इस केस में क्या होगा, इस केस में यहाँ पे ये माइनस है ये प्लस है, तो हमारा डायोड जो होगा वो रिवर्स बायस में होगा। अब रिवर्स बायस में आपको मालूम है कि P हमारा निगेटिव से होता है, N पॉजिटिव से, तो रिवर्स बायस में करंट नहीं फ्लो होती है डायोड में। तो भैया जब करंट नहीं फ्लो होगी, क्योंकि इसका रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है रिवर्स बायस में, तो इस पाथ को चूज़ करेगी। दैट मीन्स हमें आउटपुट पे कुछ ना कुछ मिलेगा। तो एक तो हमें इसके वजह से मिलेगा और दूसरा हमारा कैपेसिटर का जो वोल्टेज होगा उसके वजह से हमें आउटपुट पे सिग्नल मिलेगा। दैट मीन्स यहाँ पे वी और यहाँ पे वी, तो दैट मीन्स टू वी हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं आप टू वी होगी। ये तो मैंने आपको जनरल तरीके से समझाया, लेकिन यहाँ पे देखिए कैपेसिटर जो है वो क-, कब चार्ज होगा कब डिस्चार्ज होगा, इसका कुछ टाइम भी तो होना चाहिए फिक्स। कैपेसिटर का कुछ टाइम भी तो होता है भाई फिक्स की, वो किस पे डिपेंड करेगा, वो रेजिस्टेंस पे और कैपेसिटेंस के मैग्नीट्यूड पे कि कैपेसिटर हमारे कितनी देर में चार्ज होगा, कितनी जल्दी डिस्चार्ज होगा उस पे। तो उसको यहाँ पे इंट्रोड्यूस करते हैं। The magnitude of R and C must be chosen such that the time constant tau is equal to R C is large enough. यहाँ पे जो टाइम कांस्टेंट होगा कैपेसिटेंस का tau is equal to R C, उसको हम लार्ज लेंगे कि कैपेसिटर जो है हमारा वो डिस्चार्ज ना हो। कब ना डिस्चार्ज हो, जब डायोड हमारा ऑफ हो। मान लीजिए जैसे हमारे इस निगेटिव हाफ साइकिल में, निगेटिव हाफ साइकिल में क्या था, ये जब हमारा डायोड ऑफ स्टेट में था और अगर कैपेसिटर डिस्चार्ज हो जाएगा तो हमारा वेव फॉर्म जो होगा वो चेंज हो जाएगा। तो इसीलिए हमें ये इंश्योर करना है, ये हमें देखना है कि हमारा जो कैपेसिटर है वो ऑफ स्टेट में जब हमारा डायोड हो तो डिस्चार्ज ना हो। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए ऑफ स्टेट में कब होता है, टी बाई टू से टी, मैं डायोड की बात कर रहा हूँ, डायोड हमारा ऑफ स्टेट में कब होगा, टी बाई टू से टी की तरफ, टी बाई टू से टी की तरफ। तो इस केस में हमें क्या करना है, यानी कि टी बाई टू है इन दोनों के बीच का गैप, तो हमें टाउ को जो लेना है वो greater than T by two लेना है, ये हमें लेना है। मतलब कि हमें जो टाइम कांस्टेंट है कैपेसिटर का वो ग्रेटर देन लेना है टी बाई टू, क्योंकि हमारा हम ये चाहते हैं कि हमारा जो कैपेसिटर हो डिस्चार्ज ना हो जब डायोड ऑफ स्टेट में हो। और अगर डिस्चार्ज हो गया तो हमारा वेवफॉर्म चेंज हो जाएगा। ये आपने यहाँ पे समझा ध्यान से। तो इसीलिए हमें यहाँ पे टू वी मिलता है कैपेसिटर का वोल्टेज, और एक रिवर्स बायस में है तो इसका वोल्टेज, तो हमें आउटपुट पे टोटल टू वी मिलता है। दैट मीन्स हमारा जो वेव फॉर्म है वो निगेटिव की तरफ शिफ्ट हो गया, डाउनवर्ड्स। ये आपने समझा इसके जनरल। अब चलिए समझते हैं इसको थोड़ा सा और मैथमेटिकली। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे लिया है during the positive half cycle, यानी कि zero to T by two, zero to T by two क्या होगा इस टाइम पे, यहाँ पे देखिए ये हमारा प्लस और ये माइनस। अब यहाँ पे देखिए ये कैपेसिटर हमारा चार्ज होगा पॉजिटिव एंड नेगेटिव। अब ये देखिए ये मैंने क्या कर दिया, यहाँ पे मैंने डायोड को हटा दिया है और डायोड की जगह पे कुछ इस तरीके से, दैट मीन्स हमारा जो डायोड होगा वो ये जो हमारा सर्किट होगा वो शॉर्ट सर्किटेड हो जाएगा, मतलब कि अब यहाँ से पूरी करंट फ्लो होगी इस तरीके से। तो हमने दिखाया तो zero to T by two हमने इस तरीके से दिखाया, ये शॉर्ट सर्किट की तरह बिहेव करेगा। ये हमारा प्लस, ये माइनस, ये हमारा कैपेसिटर है, कैपेसिटर का वोल्टेज मान लेते हैं वी सी, और ये हमारा अप्लाई जो कर रहे हैं वी आई। और यहाँ पे इस केस में क्या होगा, आउटपुट पे आपको कुछ नहीं मिलेगा, V naught is equal to zero होगा। V naught is equal to क्या होगा, जीरो होगा। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, किरचॉफ रूल लगाएंगे, applying Kirchhoff rule, Kirchhoff voltage law या फिर किरचॉफ वोल्टेज रूल आप जो भी कहें, ये होता है sigma V I is equal to zero. आपको मालूम होगा, क्लास ट्वेल्थ में पढ़ चुके होंगे। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम जब अप्लाई करेंगे तो हमारा जो इनपुट वोल्टेज है वो वी आई है, और ये हमारा जो कैपेसिटर का वो V C is equal to zero. अब भाई ये माइनस वी सी हम क्यों ले रहे हैं, क्योंकि ये प्लस ये माइनस इस तरफ है, इसका प्लस इस तरफ, इसका माइनस इस तरफ, तो इसलिए हम माइनस वी सी ले रहे हैं। तो that means V I is equal to V C हो जाएगा। That means यहाँ समझिए कि हमारा जो इनपुट वोल्टेज है वो हमारे कैपेसिटेंस के वोल्टेज के अक्रॉस जो होगा वो सेम होगा, V I is equal to V C. इसको आप ध्यान से समझिएगा। तो ये हमने निकाला है from zero to T by two के केस के लिए। अब चलिए समझते हैं नेक्स्ट हाफ साइकिल के लिए, जब हमारा टी बाई टू से टी की तरफ होगा, टी बाई टू से टी की तरफ, जब हमारा डायोड ऑफ स्टेट में होगा इस केस में, तो यहाँ पे देखिए ये ओपन सर्किट की तरह बिहेव करेगा, क्योंकि हमारा डायोड रिवर्स बायस में है, माइनस वाला पी से और प्लस वाला एन से कनेक्ट है। तो इस केस में ये हमने ओपन सर्किट बना दिया। तो यहाँ पे इसका वोल्टेज क्या था, वी सी था, किसका, कैपेसिटर का। तो इस केस में क्या होगा, इस केस में हमारा ये डायोड रिवर्स बायस में है, तो हमारा जो टोटल जो करंट होगा वो हमें आउटपुट पे मिलेगा, क्योंकि इधर से तो करंट फ्लो नहीं होगा, तो यहाँ पे पूरा हमें सिग्नल मिलेगा। और इस कैपेसिटर का वीसी है तो इसका भी हमें यहाँ पे मिलेगा। तो देखिए इसको समझिए, यहाँ पे हम के वी एल अप्लाई करेंगे, अप्लाइंग के वी एल, यहाँ पे हमें आउटपुट मिलेगा। कितना आउटपुट मिलेगा इसको देखते हैं। तो यहाँ पे हमें जो मिलेगा उसको हम लिखेंगे माइनस, माइनस क्यू, माइनस क्यों लिखेंगे क्योंकि हमने पोलैरिटी को चेंज किया है, तो लिख देते हैं इसको माइनस वी आई। अब देखिए V I is equal to V C है, तो हम इसको भी माइनस वी आई लिख सकते हैं, इसको भी माइनस वी आई लिख सकते हैं। और जो हमारा आउटपुट है वो हमारा हो जाएगा minus V naught is equal to zero. ये हमने अप्लाई किया तो यहाँ पे हो जाएगा minus V naught is equal to, ये minus V I minus V I कितना हो जाएगा, माइनस टू वी आई, और इधर जाएगा तो ये प्लस का टू वी आई हो जाएगा। तो V naught is equal to कितना हो गया, माइनस टू वी आई, ये हमारा आ गया। और यही तो रिक्वायर्ड था, V naught is equal to कितना था, माइनस टू वी आई, या फिर आप वी ले सकते हैं यहाँ पे। तो इस तरीके से आपने देखा कि किरचॉफ वोल्टेज रूल हमने अप्लाई किया और हमें सॉल्व करके मिल गया। तो अब हम लोग देखते हैं कि भाई clamper circuit जो होते हैं हमारे कितने टाइप के होते हैं। और ये तो आपने समझ लिया कि positive clamper, negative clamper. जब हमारा वेवफॉर्म नीचे की तरफ शिफ्ट हो जाए तो हम उसको negative clamper कहेंगे, और जब ऊपर की तरफ शिफ्ट हो जाए तो हम उसको positive clamper कहेंगे। फिर उसके बाद हमने दो केस में देखा, यहाँ पे, यहाँ पे मैं करंट की डायरेक्शन भी दिखा देता हूँ, कुछ इस तरह फ्लो होगा और यहाँ पे करंट की डायरेक्शन कुछ इस तरह से फ्लो होगा, जस्ट अपोजिट इसका।
तो अब चलिए समझते हैं कितने टाइप के होते हैं। तो दो तरह के होते हैं, पॉजिटिव एंड नेगेटिव। लेकिन अगर हम इसमें बैटरी इंट्रोड्यूस कर दें तो जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे हम एक और बैटरी इंट्रोड्यूस कर दे रहे हैं। क्यों इंट्रोड्यूस करते हैं? हम चाहते हैं कि वेवफॉर्म कुछ अलग तरीके से शिफ्ट हो, तो उसके लिए हमारे दो तरीके के क्लैंपर और हो जाएंगे। बायस्ड क्लैंपर जिसको हम कहेंगे, जब हम बैटरी इंट्रोड्यूस करेंगे उसमें होगा positive clamper with positive bias, negative clamper with positive bias, positive clamper with negative bias, negative clamper with negative bias, जिसको हम लोग आगे आने वाली वीडियोस में डिटेल में डिस्कस करेंगे। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, भाई क्लैंपिंग तो आपने समझ लिया या फिर clamper circuit आपने समझ लिया, लेकिन इसका यूज़ क्या है? तो clamping can be use to adapt an input signal to a device that may be damage by the signal range of the original input. देखिए कुछ हमारे डिवाइसेस ऐसे होते हैं जो हमारे ओरिजिनल इनपुट से डैमेज हो सकते हैं, तो हम क्लैंपर का यूज़ करते हैं जिससे हमारा जो इनपुट है वो चेंज हो जाता है। चेंज हो जाता है का मतलब वो शिफ्ट हो जाता है to a different DC level, या तो वो पॉजिटिव की तरफ आ जाएगा या तो वो नेगेटिव की तरफ आ जाएगा, जिससे हमारा डिवाइस जो होगा वो डैमेज नहीं होगा। तो इसको आप अच्छे से नोट कर लें, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है भाई। क्लैंपर का यूज़ क्या होता है, तो ये यूज़ होता है टू प्रोटेक्ट इनपुट। तो I hope ये वीडियो में आपको क्लियर होगा। इस वीडियो में इतना रखते हैं। वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much.